टॉपिक लिख लिया सबने? लिख लिया? सो राइटिंग TASK 2 आपके पास जब भी आए तो आपको सबसे पहले उसकी पहचान करनी है, क्योंकि मैं जब भी देख रहा हूँ बच्चों की कॉमन मिस्टेक्स निकल रही हैं। कॉमन मिस्टेक सबकी तकरीबन वही कॉमन मिस्टेक चल रही है। उसके लिए दोबारा से सोचा आपको एक इस बारे में थोड़ा सा गाइड कर दूं कि जब भी आपने राइटिंग टास्क, कोई भी टास्क आता है तो सबसे पहले उसकी पहचान करनी जरूरी है। जब पहचान करोगे तभी आप उस काम को कर पाओगे। उसके लिए जो टेक्निक यूज़ करनी है, आपको टेक्निक क्या यूज़ करनी है, मैं आपको एक सिंपल सा फॉर्मेट देता हूँ। इस फॉर्मेट को अपनाओ, आप आसानी से राइटिंग TASK 2 कर लोगे। अक्सर बच्चों की ये दिक्कत रहती है कि थॉट्स नहीं आते, लिखना क्या है, कहाँ से स्टार्ट करना है, कहाँ पे एंड करना है, ये बहुत बड़ी समस्या रहती है। तो कुछ चीज़ें बताने लगा हूँ जो आपको दिमाग में रखनी है, और अगर आप इन टेक्निक्स को, इस तरीके को यूज़ करोगे, फॉलो करोगे तो आसानी से अपना राइटिंग TASK 2 कंप्लीट कर लोगे। जैसे सबसे पहले अगर आपके पास, आपको पता है कि 40 मिनट्स का टाइम है, तो 40 मिनट्स के टाइम में पहले 5 मिनट आप अच्छी तरह से इस टास्क के ऊपर प्लानिंग कर लो कि लिखना क्या है। अगर आपने 5 मिनट अच्छा प्लान कर लिया तो 35 मिनट्स आपके पास आसानी से इस काम को पूरा कर पाओगे। 5 मिनट प्लान करो, उसके बाद उस जो प्लान किया है 5 मिनट में उसके ऊपर 30 मिनट्स, 30 मिनट्स उसको लिखो। लास्ट के 5 मिनट आपके पास बचेंगे, उसमें प्रूफ रीडिंग करो। अक्सर बच्चों की ये दिक्कत रह जाती है, छोटी-छोटी मिस्टेक्स लिखने में जल्दी-जल्दी में कर जाते हैं और लास्ट में जो लास्ट 5 मिनट हैं उसको प्रूफ रीडिंग नहीं कर पाते। तो प्रूफ रीडिंग करो, आपको 2 3 4 गलतियां अपनी ही नजर आ जाएंगी जो दोबारा से आप पढ़ोगे तो पता लग जाएगा, उसको ठीक कर लो। तो प्लानिंग क्या करनी है, 5 मिनट आपने इस लिखना क्या क्या है उसके आइडिया सोच लेने हैं। 30 मिनट्स उसको लिखने में आसानी से लग जाएंगे और लास्ट 5 मिनट्स, जब आप लास्ट 5 मिनट्स कर लोगे तो आपकी अपनी गलतियां नजर आ जाएंगी। एक ये स्ट्रेटजी अपनानी है। दूसरा, जब आपने टास्क सोच लिया कि टास्क लिखना क्या है, कौन सा है, पहले इसकी जो है टास्क की नेचर, यानी टास्क किस तरह का टास्क दिया, कई तरह के आपको टास्क आते हैं, तो पहले उसको देखना है है क्या। तो जैसे इस टास्क में आपके पास है childhood obesity is a serious problem in many countries, what are the causes of this, how can the problem be managed. तो इसमें हमें समझने को आई कॉजेज पूछे हैं और how can problem be managed, यानी इसको कैसे दूर किया जा सकता है। रीजन आ गए, कारण आ गए और उसके सोल्यूशन आ गए। ठीक है, यानी हमारा टास्क जो हो गया रीजन और सॉल्यूशंस का हो गया। तो इसको लिखना कैसे है उसका एक तरीका बताने लगा हूं साथ में, जो आपको बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। सबसे पहले इतना हमें पता है कि इसका जो स्ट्रक्चर है कम से कम 4 पैराग्राफ, कम से कम और कोशिश करो पांच तक भी लेके जा सकते हो, चार तो लिखने ही लिखने हैं ना, छह करने की जरूरत है ना तीन करने की जरूरत है, चार से पांच के बीच में रहोगे तो बहुत अच्छा लिखा जाएगा आपका। तो जो पहला पैराग्राफ है, ये जो इंट्रोडक्शन है, इसको लिखने का एक बहुत ही आसान तरीका, इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लो, इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लो, वन टू थ्री, तीन सेंटेंस में डिवाइड कर लिया आपने। पहला, कोई भी कीवर्ड उठाओ जो आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, कोई भी कीवर्ड इसमें से जिसके ऊपर सारा क्वेश्चन बेस्ड है। जैसे ये है childhood obesity is a serious problem in many countries, इसमें से मेजर प्रॉब्लम क्या निकली? ओबेसिटी। सबको इतना पता लग गया कि ये जो सारा टॉपिक बेस्ड है वो ओबेसिटी के ऊपर बेस्ड है। तो ये हमारा कीवर्ड बन गया। कीवर्ड कौन सा बन गया? जिसके ऊपर सारा क्वेश्चन बेस्ड है। तो उसके ऊपर एक सेंटेंस लिख दो, पहला फर्स्ट सेंटेंस उसके ऊपर लिख दिया, ठीक है, एक सेंटेंस उसके ऊपर लिख दिया। दूसरा पैराफ्रेजिंग करो, दूसरा पैराफ्रेजिंग करो। पैराफ्रेजिंग यानी इस क्वेश्चन को जो पूछा गया है उसको अपने शब्दों में लिखो। जितने अपने वर्ड्स लिखोगे, ज्यादा से ज्यादा पैराफ्रेजिंग कर दोगे, उतना ही आपका सेंटेंस, उतना ही आपका जो टास्क है वो बैंड स्कोर है इंप्रूव होता जाएगा। ये जरूरी नहीं है कि सारे ही वर्ड्स को चेंज करना है, जितने मैक्सिमम से मैक्सिमम कर पाओ। सारे कर दोगे तो बहुत अच्छी बात है, पर सारे करने की एवज में ये नहीं कर देना कि उसका मीनिंग ही चेंज हो जाए। मीनिंग वही रहना चाहिए, मीनिंग वही रहना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ हमें स्ट्रक्चर को चेंज करना है, अपने वर्ड्स अपने लिखने हैं, उसके वर्ड्स को कॉपी नहीं करना। अगर हम उसके वर्ड्स को कॉपी करते हैं, एग्जामिनर के वर्ड्स को कॉपी करते हैं, तो हमारे बैंड स्कोर इंप्रूव नहीं होते, हम बैंड स्कोर अपने लूज कर देंगे। और तीसरा, तीसरा सेंटेंस, अपनी ओपिनियन अगर आपसे पूछी गई है ओपिनियन तो जरूर देनी है। बच्चे यहां पर मिस्टेक करते हैं, वो कहते हैं हमसे ओपिनियन कोई दे देता है, कोई नहीं दे देता, कोई ये सोचता है कि इंट्रोडक्शन में ओपिनियन दे कि ना दे, लास्ट में दे देंगे कंक्लूजन में। तो ओपिनियन जरूर मेंशन करो, एग्जामिनर को पहले ही क्लियर हो जाएगा आपने लिखना क्या है आगे। जितना एग्जामिनर को क्लियर पिक्चर दोगे उतने ही आपके बैंड स्कोर इंप्रूव होंगे। बात समझ आ गई? तो तीन सेंटेंस लिखे हमने, तीन सेंटेंस यानी हमारा पहला पैराग्राफ खत्म। हमारी यही सबसे बड़ी समस्या रहती है कि हम स्टार्ट कैसे करें। कोई चीज अगर शुरू हो जाए ना, फिर हमारा रिदम बन जाता है। प्रॉब्लम आती है स्टार्ट कैसे करें।
तो स्टार्ट करने का बहुत आसान तरीका आपको बता दिया है। इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लो, तीन सेंटेंस में डिवाइड कर लो। तो पहला सेंटेंस आपने लिखा इसके कीवर्ड के ऊपर, दूसरा लिखा आपने पैराफ्रेजिंग, वर्ड चेंज किए, मीनिंग चेंज नहीं करना, और तीसरा अगर आपसे ओपिनियन पूछी गई है तो उस ओपिनियन को जरूर दो। पहला पैराग्राफ खत्म हो गया, बात समझ आ गई। Next paragraph number two, BP one, body paragraph one. इसमें आपको इसको चार या पांच हिस्सों में बांट लो, चार या पांच हिस्सों में बांट लो, आपका बॉडी पैराग्राफ वन जो है बड़ी आसानी से हो जाएगा। अब इसमें बॉडी पैराग्राफ वन में क्या आएगा, उसने क्या पूछा था, जो क्वेश्चन पूछा था what are the causes, यानी इसमें कॉजेज क्या कारण है। कोशिश करो एक या दो कारण दे दो, एक या दो। लिस्ट ऑफ रीजंस देने की जरूरत नहीं है। बच्चे लिस्ट ऑफ रीजन दे देते हैं, चार चार पांच पांच रीजन दे देते हैं। ये आपका जनरल नॉलेज का टेस्ट नहीं है, लैंग्वेज का टेस्ट है। एग्जामिनर ने आपकी लैंग्वेज आइडेंटिफाई करनी है कि आपने लिखा कैसे है। लिस्ट ऑफ प्रॉब्लम से बात नहीं बनेगी, चाहे एक रीजन दिया हो लेकिन उसको अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करना है। अगर आप उसको एक्सप्लेन कर गए तो एग्जामिनर को भी लगेगा कि आपको एक आइडिया है और उसको आप इलेबोरेट कर पा रहे हो, आपकी लैंग्वेज पे होल्ड है और आप उतना ही अच्छा स्कोर ले पाओगे। बात समझ आ गई ना? सो, कोई भी, अब इसके कारण एक या दो कारण सोचो, क्या कारण है कि जो ओबेसिटी है, कॉजेज ऑफ this obesity क्यों बढ़ती जा रही है कई देशों में, ये क्या कारण है? तो एक आइडिया सोच लो। तो पहला सेंटेंस आपने बनाना है मेन आइडिया। आपका मेन आइडिया क्या है? Main idea, main idea miss नहीं करना। एग्जामिनर को पहले ही फर्स्ट सेंटेंस में क्लियर होना चाहिए आपका मेन आइडिया क्या है, है ना। तो मेन आइडिया क्या हो सकता है उसके ऊपर आपने विचार करना है, आसानी से मिल जाएगा आपको। अगर आप सोचोगे कि ओबेसिटी, मोटापा क्यों बढ़ रहा है, लोग मोटे क्यों हो रहे हैं, तो उसका कारण क्या है, तो क्या कारण हो सकता है? जंक फूड, है ना, सबसे बड़ा कारण है कि हम लोग रेडीमेड फूड खाते हैं, जंक फूड खाते हैं, है ना। ये सबसे बड़ा रीजन आप सबको पता लग गया, आसानी से पता लग गया मेन आइडिया, है ना। जो आपने मेन आइडिया दे दिया, कोई भी मेन आइडिया जो आपके माइंड में, हर बच्चे का अपना मेन आइडिया हो सकता है। ये नहीं है कि मेरा मेन आइडिया लगाओगे तभी आंसर ठीक होगा, आपका अपना मेन आइडिया भी ठीक हो सकता है, सिर्फ रेलिवेंट होना चाहिए, है ना। ओबेसिटी का आपने अगर जंक दिया तो किसी और का कुछ और भी हो सकता है, ये मैटर नहीं करेगा। लैंग्वेज मैटर करेगी, लिखा कैसे है, उसमें एरर्स कितनी है, ये सब चीजें मैटर करती हैं आपके आईएल्स स्कोर को इंप्रूव या रिड्यूस करने में, ठीक है। दूसरा, इस मेन आइडिया को एक्सप्लेन करो।
पहला सेंटेंस मेन आइडिया, आगा आगे आगे जो एक या दो सेंटेंस उसकी एक्सप्लेनेशन, उसको एक्सप्लेन करो जो मेन आइडिया को। अपने आप से क्वेश्चन, अब प्रॉब्लम आती है एक्सप्लेन कैसे करें, उसका भी आसान तरीका क्या है, अपने आप से क्वेश्चन पूछो। हम कहते हैं कि जंक फूड एक सबसे बड़ा कारण है ओबेसिटी का, तो अपने आप से क्वेश्चन पूछो कैसे, क्यों, क्या कारण है कि जंक फूड खाने से कैसे हो जाता है, है ना। तो अपने आप से अगर क्वेश्चन पूछोगे आपको उसका आंसर भी मिल जाएगा और उसकी एक्सप्लेनेशन हो जाएगी, ठीक है। और अगर आप मान लो आप उसको थोड़ा और इलेबोरेट कर, करना चाहते हो, आपका सेंटेंस खत्म हो गया है, तो उसको एडिशन कर सकते हो कनेक्टर की हेल्प से। कनेक्टर लगा सकते हो, है ना, मोर ओवर करके अपना कनेक्टर लगा सकते हो, बिसाइड्स करके कनेक्टर लगा सकते हो। एडिशन करनी है, जब भी आपने कुछ एडिशन करनी है अपनी बात की, तो कनेक्टर की हेल्प से हम अपनी उस बात को और आगे रख सकते हैं, ठीक है। तो एक या दो सेंटेंस में उसको एक्सप्लेन किया उसी मेन आइडिया को। उसके बाद अब देखो उसने क्वेश्चन क्या पूछा था, childhood obesity is a serious problem in countries, what are the causes of this, इसके कारण क्या है, है ना, कारण क्या है, and how can this problem be manage. अगर हो सके, अगर हो सके तो जो आपका रीजन आपने सोचा इसका इफेक्ट क्या निकल रहा है, इसकी एग्जाम्पल क्या है, कोई भी एक चीज आप बता सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस में कि मोटापे से इसका ये इफेक्ट हो, इतने तरह की प्रॉब्लम्स हो रही हैं बच्चों को इस वजह से, है ना, रिजल्ट बता सकते हो उसका कि इस वजह से ये सारी सीरियस प्रॉब्लम हो सकती है, डायबिटीज हो सकती है, है ना, हार्ट डिसीज हो सकती है, कोई और मेजर डिसीज हो सकती है। क्यों हो सकती हैं, रीजन बताया आपने, मेन आइडिया उसको एक्सप्लेन किया, उसका इफेक्ट उसको और एडिशन कर दिया, और उसको नेक्स्ट जो एडिशन कर दिया, लास्ट में लास्ट सेंटेंस, पांचवा या छठा सेंटेंस, उसके उसका क्रक्स लिखना है इस पैराग्राफ का। जो आपने ये पैराग्राफ लिखा है इस पैराग्राफ का क्रक्स, निचोड़, ठीक है, उसका निचोड़ क्रक्स लिख देना है इस पैराग्राफ का कि ये पैराग्राफ हम यहां पर क्लोज करने लगे हैं, यानी मैंने जो सारे हैं वो आइडेंटिफाई, एक रीजन या दो रीजन क्लोज कर दिए, ये मेरा पैराग्राफ पहला बॉडी पैराग्राफ वन कंप्लीट हो गया। बात समझ आ गई ना। उसके बाद बॉडी पैराग्राफ नंबर टू, उसमें आपने इसके सॉल्यूशंस बताने हैं, ठीक है। फिर वही सेम पैटर्न रखेंगे, एक या दो सॉल्यूशन, कोशिश एक नहीं तो दो, ज्यादा से ज्यादा, है ना। उसको भी चार या पांच सेंटेंस में बांट लो। पहला सॉल्यूशन मेन आइडिया, प्लान करो मेन आइडिया क्या है आपका, मेन आइडिया क्या है, सॉल्यूशन क्या है, मेन आइडिया। उस मेन आइडिया में क्या सॉल्यूशन लिख सकते हो, एक या दो सॉल्यूशन सोचो।
Regular exercise, healthy diet, है ना।
diet अच्छी डाइट।
अकेला डाइट वर्ड नहीं यूज करना, उसके साथ अच्छा वर्ड यूज करना, मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, है ना, वो उतना ही हेल्दी स्कोर करेगा। हेल्दी डाइट है ना, अच्छा स्कोर करेगा। सो हेल्दी डाइट, जैसे जो मेन आइडिया है आपका, हेल्दी डाइट हो गई, रेगुलर एक्सरसाइज हो गई, है ना, और गवर्नमेंट के द्वारा अवेयरनेस होगी, कोई भी एक सोल्यूशन हो सकता है। दो तीन माइंड में सोच लेने हैं, जो आप एक्सपेक्ट कर पाओ उसको एक्सेप्ट कर लेना, उसको लिखना शुरू कर देना है, है ना। दो तीन सोचोगे जिसके ऊपर आप अच्छी तरह से लिख पाओगे उसको लिखना शुरू कर देना है। और अगर दो सोल्यूशन को लिंकिंग कर सको आपस में, वो कनेक्टर की हेल्प से आप लिंकिंग भी कर सकते हो। सो, आपने जो भी मेन आइडिया सोचा उसका एक सेंटेंस, उसके बाद उसकी एक्सप्लेनेशन, उसको एक्सप्लेन करो, ठीक है, फिर उसको एक्सप्लेन एक या दो सेंटेंस में उसको एक्सप्लेन करो। और अगर आपके पास एक और सोल्यूशन है वो दे सकते हो। लास्ट में इसका भी क्रक्स, ठीक है, लास्ट में इसका भी क्रक्स। तो दो पैराग्राफ आपने बॉडी पैराग्राफ कंप्लीट कर दिया, उसमें प्रॉब्लम भी बता दी, सोल्यूशन भी बता दिया, ठीक है। और उसके बाद अगर आपके पास लगे कि आपके पास और आइडिया है तो एक पैराग्राफ बनाना चाहो, अदरवाइज जरूरत नहीं है। इसमें चार में बड़े अच्छे तरीके से सिमेट्री वाइज क्लियर हो गया, आपको बना दिया, एग्जामिनर को क्लियर कर दिया। और लास्ट में आप कंक्लूज, कंक्लूजन दोगे, है ना, फोर्थ पैराग्राफ कंक्लूजन का रहेगा, ठीक है। अब यहां पर बच्चे कई बार गलती कर जाते हैं, कंक्लू-, ऊपर कुछ और लिखा है, कंक्लूजन में कुछ और ही दे दिया। याद रखना है कंक्लूजन में नया पॉइंट नहीं देना, कंक्लूजन वही लिखना है जो आपने ऊपर paragraph, body paragraph one, body paragraph two में या जो इंट्रोडक्शन में आपने एग्जामिनर को बताया था उसी को एक्सप्लेन करना है। लेकिन कोशिश करनी है कि वर्ड्स चेंज करने हैं, मीनिंग वही निकले, वर्ड्स चेंज करने हैं ताकि आपकी वोकेबुलरी की हेल्प से आप अपने आइडियाज उसको दे सको और वोकेबुलरी के जो पॉइंट्स हैं, जो बैंड्स हैं, वो भी आप ले सको। बात समझ आ गई ना? इन सबको आपने पूरा कंप्लीट कर देना है और मिनिमम 250 वर्ड्स जो आपने कंप्लीट करने हैं। ये सिमेट्री अपनाओगे तो क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर लोगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। बात समझ आ गई ना? क्लियर हो गया पॉइंट? तो इस सिमेट्री को आपने अडॉप्ट करना है। अब जब आप लिखोगे कोई दिक्कत आएगी तो आप दोबारा से पूछ सकते, लगता नहीं कि आपको यहां तक कोई परेशानी रहेगी। लिखना आपने ऐसे ही है, एक बार नोट कर लो, कोई सिमेट्री है, इसके ऊपर कोई प्रॉब्लम है तो फिर आप मेरे से डिस्कस कर सकते हो।
एक्सक्यूज मी सर, सर दोनों पैराग्राफ ਵਿੱਚ एग्जांपल देने।